तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं income from house property. हर किसी को वॉइस क्लियर है, विजुअल ओके है, फटाफट से बता दीजिए, हम फिर स्टार्ट करें। income from house property, काफी बच्चे न्यू ज्वाइनिंग है, तो सर जितने बच्चे न्यू ज्वाइनिंग है मैं उनसे एक ही बात कहूँगा, ये चैप्टर आप स्टार्ट कर सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन वो पहले बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर कर ले। बाकी इस चैप्टर में जो बच्चा नया है बिल्कुल समझ में आएगा, ऐसा कुछ नहीं है कि बिल्कुल डिफरेंट रहने वाला है, बिल्कुल डिफरेंट रहने वाला है। अभी कुछ बच्चों का हैंड रेज का आ रहा है, तो हैंड रेज देखो अभी तो मैंने स्टार्ट नहीं किया है, जैसे ही रहेगा मैं फिर हैंड रेज का सभी बच्चों का सवाल का जवाब भी लूंगा। अभी मैं पहले कॉन्सेप्ट करवाऊंगा, कॉन्सेप्ट पे पूरा कॉन्सेंट्रेट, कोई किताब नहीं चाहिए, कोई नोटिंग नहीं चाहिए, सिर्फ कॉन्सेंट्रेट करना है। सर चैप्टर क्या है? सर चैप्टर है और चैप्टर का नाम आपका हेड्स ऑफ इनकम का एक पार्ट है, मेजर चैप्टर। सवाल एग्जाम के अंदर ये दस नंबर का एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, अक्सर दस नंबर का एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। कुछ बच्चों का हैंड रेज का ऑप्शन आ रहा है, तो दस नंबर का अभी किसी के चैट का जवाब अभी फिलहाल नहीं लूंगा, पहले चैप्टर स्टार्ट कर लेते हैं फिर लेंगे। चलिए देखिए, income from house property साधारण सा देखो बड़ा छोटा सा है, सेक्शन बाईस से लेके सेक्शन सत्ताईस तक इसके अंदर हमें पढ़ने हैं, जिसमें से इंपॉर्टेंट जो है हमें पढ़ना, ये हमारे पेपर में दस नंबर का आएगा। जो मेजरली सेक्शन इसके अंदर हमें कवर करना है वो करना है सर सेक्शन नंबर तेईस और सर सेक्शन नंबर चौबीस। इस दो सेक्शन पे ही पूरा चैप्टर टिका हुआ है। इसके अलावा जो सेक्शन आपको दिख रहे हैं, जैसे कि बाईस डेफिनेशन का है, तेईस तो हम करेंगे डिटेल में, चौबीस भी करेंगे, पच्चीस नॉमिनल सा सेक्शन है, छब्बीस नॉमिनल सा, सत्ताईस आज कवर हो जाएगा। यानी सर हम आज दो सेक्शन कवर कर लेंगे और शायद ज्यादा भी कर पाए, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट है house property. Sir house property, अब नाम पहले देख लेते हैं, हाउस का मतलब क्या है पहले तो ये समझिए। एक तो ये हमारे पास एक जमीन है, एक जमीन है और इस जमीन के चारों साइड मैंने क्या करा, आपने देखा होगा जमीन के साइड में क्या करते हैं हम, नॉर्मली बॉर्डर डाल देते हैं, जिसको बोलते हैं कि हमने बॉर्डर डाल दिया है। जब कभी नई जमीन खरीदते हैं तो चारों साइड मैंने बनाना घर ही है हमें, लेकिन हमने क्या करा इसके चारों साइड में बॉर्डर, जिसे बोलते हैं कि हम बाउंड्री डाल देते हैं।
क्या बताइए ये हमारा हाउस है या फिर नहीं है? सिंपल सी बात बताइए, क्या ये हाउस के अंदर कवर होगा या नहीं होगा कवर? तो जवाब है सर ये हाउस में कवर नहीं होगा, हाउस नहीं है। चलिए सर दूसरा, एक खाली जमीन है और बाउंड्री भी नहीं डाला मैंने इनफैक्ट, तो जब बाउंड्री वाला घर कवर नहीं हो रहा तो ये कहां से कवर हो जाएगा। एक हमने क्या करा, पूरे वॉल वगैरह सब चीजें डाल दी है, बस छत डालना अभी डला नहीं है, छत नहीं डला अभी, ऊपर होता है ना छत डालना, रूफ अभी नहीं डला, तो क्या उसको दरवाजे वगैरह सब लग गए हैं घर के अंदर। तो बताइए अब क्या इसे हाउस बोलेंगे हम? अभी भी हाउस नहीं है। हाउस का मतलब सर यानी घर, और घर तभी होता है जब कंप्लीट बन जाए। तो सर इस चैप्टर में हाउस का सबसे पहले मतलब समझ लिया। अब बात करेंगे सर इस चैप्टर के अंदर क्या पढ़ेंगे, इस घर को अगर आपने रेंट पे दिया, इस घर को अगर आपने रेंट पे दे दिया तो उस रेंटल इनकम पे, उस रेंट वाले इनकम पे किस प्रकार से कैसे टैक्स का इम्प्लीमेशन होगा, किस तरीके से टैक्स लगाया जाएगा, ये सारी बातें हम इस चैप्टर के अंदर सीखने वाले हैं। हम घर का मीनिंग भी नहीं, इस जो घर से रेंटल इनकम होगा उस रेंटल इनकम को कैसे करेंगे। सर रेंट यहां से भी आ सकता है, देखिए आपने बाउंड्री दिया, क्या वहां से रेंट आ सकता है? जी हाँ रेंट आ सकता है। आपने किसी को मान लो कुछ टाइम के लिए दे दिया, किसी को बोल दिया कि भाई आपके जो भी एनिमल्स हैं, गाय वगैरह है, यहाँ पे आप रख सकते हो, मैंने बाउंड्री दे दिया, पांच सौ रुपये महीना दे देना, तो रेंट तो ले रहा है, लेकिन ये रेंटल इनकम house property का पार्ट नहीं है क्योंकि हाउस ही नहीं है। सेम ऐसे आपने बाउंड्री दे दिया, ये खाली जमीन है, वहां पे आपने रेंट वहां से रिसीव कर रहे हो, तो वो भी नहीं। रेंट किससे आना चाहिए? घर से आना चाहिए, तभी यहां पे कामयाब होगा। अब कुछ एक एग्जाम्पल साथ के साथ देखते जाइएगा और सोच समझते जाइएगा। एक मैं कुछ एग्जाम्पल ले रहा हूं जो कि एक्सेप्शन केसेस है। मान लीजिए ये घर है, ये घर है, इस घर से रेंट लिया और ये घर जो है ना मिस्टर एक्स का है। सर मिस्टर एक्स इस घर का कौन है? ऑनर है। और मिस्टर एक्स ने इससे रेंट रिसीव किया मिस्टर वाई से, तो अब जो मिस्टर एक्स के पास ये रेंट आ रहा है पचास हजार रुपए का फॉर एग्जाम्पल, क्या ये house property का इनकम मानेंगे? तो जवाब यस सर, ये house property की इनकम है क्योंकि घर से इनकम रिसीव किया जा रहा है। किसके हैंड में चार्जेबिलिटी, टैक्सेबल किसके हाथ में होगा? सर इसके हाथ में होगा। टैक्स कौन देगा? मिस्टर वाई देगा या फिर एक्स देगा?
सर मिस्टर एक्स देगा, क्योंकि ऑनर जिसके पास रेंट आ रहा है वो। सेकंड एग्जांपल देखिए, ये घर है और इस हाउस की बात करें, मिस्टर एक्स है, ये सर इस घर का ऑनर है, इसने रेंट पे दे दिया। सर किसको इसने रेंट पे दे दिया? रेंट पे दे दिया मिस्टर वाई को, और सर कितने पे दिया? पाँच हजार रुपए महीने के किराए पे। अब वाई ने क्या करा, इस घर को किराए पे दे दिया मिस्टर जेड को, मिस्टर जेड को दे दिया। अब देखो रेंटल की बात कर रहे हैं, रेंटल इनकम घर से आना। देखो जो जेड पे कर रहा है, इसको रेंट पेड कर रहा है, मान लेते हैं छह हजार रुपए, और जो वाई है वो रेंट पेड कर रहा है एक्स को पाँच हजार रुपए। अब पहले बताना क्या वाई रेंट रिसीव कर रहा है या नहीं कर रहा है? कर रहा है। क्या इसके इनकम पे house property का टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए? अब इसने रेंट रिसीव किया है, अब बताइए इसके इनकम पे टैक्स लगेगा या फिर नहीं लगेगा? नहीं लगेगा। सर क्यों नहीं लगेगा अभी देखते हैं। और क्या बताइए ऑनर के हैंड पे टैक्सेबल होगा? तो जवाब होगा। तो लॉ कहता है सर रेंटल इनकम नहीं आना, आपको उस मकान का मालिक भी होना जरूरी है। अगर आप उस मकान के मालिक नहीं हो तो उसके ऊपर house property के अंडर हेड में टैक्सेबल ना लेके हम कहीं और आपके टैक्सेबल करेंगे। सर कुछ बच्चे पूछ रहे होंगे कि ऐसा पॉसिबल है? बहुत पॉसिबल है ऐसा। इसको बोलते हैं सब लेटिंग, इस कॉन्सेप्ट को बोला जाता है सब लेटिंग। एक बार let out कर दिया, उसके बाद फिर फर्दर कर दिया, उसे बोला जाता है सब let out. मैं खुद ही बताऊँ, मैंने रेंट पे ले रखा है एच ब्लॉक, एच ब्लॉक वाला रेंट पे मैंने ले रखा है, मैं मकान मालिक को रेंट पे पेमेंट करता हूँ, तो वहाँ पे जो ऑनर है वो house property में टैक्सेबल, और फर्दर मैंने किसी और को दे दिया है वो रेंट पे, तो वो मुझे रेंट देता है, तो उस केस में मैं house property टैक्सेबल नहीं दूँगा, वो अदर सोर्स के अंदर टैक्सेबल हो जाएगा। तो यानी सर चलो दो बातें समझ में आती है इस चैप्टर में कि नंबर वन, नंबर वन आपका घर होना चाहिए, नंबर दो यहाँ पे रेंट होना चाहिए, नंबर तीन यहाँ पे ऑनर होना चाहिए। अगर ये तीनों बातें इस लॉ के अंदर अगर एग्जिस्ट करता है तब तो भाई ये आपका house property इनकम माना जाएगा। अगर तीनों में से कुछ भी मिसिंग है तो house property इनकम नहीं माना जाएगा। सिंपल सी बात है। चलिए सर हम एक बार इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं, फिर डेफिनेशन के बाद फिर हम आगे देखेंगे, या फिर पहले मैं ऑनर के ऊपर थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँगा। ऑनर, सर ऑनर क्या है?
देखिए जो ऑनर है इसको देना, अगर इसके पास घर है, अगर इस ऑनर के पास घर है और इस घर से रेंट आता है इसके पास, और रेंट आता है मान लेते हैं कि एक लाख रुपए महीने का, एक लाख रुपए महीने का क्या आता है इसके पास, रेंट आता है। और ये जॉब भी करता है सर, ये क्या करता है, जॉब भी करता है। मेरे सवाल का सीधा सीधा जवाब पहले देख लीजिए। जॉब करता है, वहां से इसकी सैलरी है चार लाख पचास हजार रुपए की। इसकी सैलरी कितनी है, चार लाख पचास हजार रुपए का, और इनकम रेंट से कितना आ रहा है, एक लाख रुपए का। इसका टैक्स लाइबिलिटी निकालते हैं, चलो हम टैक्स लाइबिलिटी निकालते हैं, इसका टैक्स निकालते हैं। पहले तो निकालते हैं income from, income from salary, income from salary, salary से इनकम साढ़े चार लाख का है, और सर रेंट से इनकम जो है, रेंट से इनकम यानी house property से सर इनकम एक लाख रुपए। सर इसका टोटल इनकम जो बन जाता है वो बन जाता है पांच लाख। सर टैक्स लाइबिलिटी निकालने के लिए अप टू 250 nil, नेक्स्ट 250 स्लैब रेट, कुछ बच्चे नए होंगे उनको पता नहीं चलेगा, तो पांच लाख से ऊपर हमें टैक्स भरना पड़ता है, ये मैं बताना चाहता हूं। इस पे पांच परसेंट यानी बारह हजार पांच सौ रुपए, बैलेंस पे बैलेंस पचास हजार पे बीस परसेंट दैट इज यानी सर इसे बाईस हजार पांच सौ। जैसे ही ये बाईस हजार पांच सौ इसे सालाना देना पड़ता है ना किसी व्यक्ति को, सरकार को टैक्स, तो इस व्यक्ति को कहीं ना कहीं टेंशन होगा और ये अपना दिमाग चलाना स्टार्ट कर देगा। ये सोचेगा दिमाग क्या चलाएगा यार, मेरा रेंटल इनकम है और रेंटल इनकम मेरी इनकम इसलिए माना जा रहा है क्योंकि मैं इस घर का ऑनर, क्योंकि तीन कंडीशन होना जरूरी है, घर भी होना चाहिए है, ऑनर भी होना चाहिए और रेंट भी। इसने कहा कि क्यों ना इससे बचा जाए, अगर ये अपने इस इनकम को स्प्लिट कर दे, इस इनकम को स्प्लिट तोड़ दे। अब देखो घर के अंदर है, परिवार के अंदर प्रॉपर्टी वगैरह किसी को भी दे दे, कोई फर्क थोड़ी पड़ता है। इसने क्या करा, अपनी वाइफ के नाम, नाम पे घर को कर दिया।
अगर ये चालाकी कर जाए, इसने क्या करा, अपने वाइफ के नाम पे कर दिया, तो जब नेक्स्ट हम टैक्स निकालेंगे, अगर ये घर इसके वाइफ के नाम पे हो जाए तो सर ये वाली जो इनकम है ये एक्स की नहीं होके किसकी हो जाएगी? तो वाइफ जब अपना टैक्स लाइबिलिटी सरकार को भरने जाएगी तो इसकी टोटल इनकम क्या आएगी बताओ? एक लाख रुपए सिर्फ। अगर एक लाख रुपए क्या इसकी वाइफ टैक्स भरने वाली है उस पर? नहीं है। और उसके जो हस्बैंड जो मिस्टर एक्स है, इसका टैक्सेबल इनकम क्या होगा? साढ़े चार लाख। साढ़े चार लाख रुपए तक क्या हो जाता है? एटी सेवन ए लेके रिबेट होके जीरो, दोनों बच गए। तो क्या ये ऐसा दिमाग लगा सकता है? नहीं लगा सकता, लगा सकता है। तो जब इस तरीके की दिक्कतें आई ना, तो यहाँ पे बोला गया भैया ऑनर का मतलब एक तो रियल ऑनर होगा और एक होगा डीम्ड ऑनर। डीम्ड ऑनर का मतलब जो आपकी चालाकी है ना, वो सारी चालाकी बंद कर दी जाएगी। मतलब आपने सिर्फ और सिर्फ अपेरेंटली दिख रहा है कि ये जो है घर अपनी वाइफ को दिया है, सिर्फ टैक्स चोरी है इसका पर्पस। तो ऐसे में ऑनर मान किसको लिया जाएगा? एक्स को मान लिया जाएगा। मतलब तुम ऑनर नहीं हो, लेकिन income tax बोला तुम मानो या ना मानो, हम मान रहे हैं तुम ऑनर हो और उसके हिसाब से तुम्हें टैक्स देना होगा। तो ऑनर के भी दो कैटेगरी हो गया, एक तो रियल ऑनर जो कि पेपर मेरे नाम पे है, एक मैं ऑनर नहीं रहूँगा, मैं टैक्स चोरी करने के, टैक्स बचाने के चक्कर में मैं कुछ ऐसी एक्टिविटी करूँगा जिससे मैं ऑनर तो नहीं रहूँगा, लेकिन income tax वाले मुझे जबरदस्ती ऑनर बना देंगे। That is a deemed owner, जो कि सेक्शन 27 में बताया गया है। समझे बात आप? तो यानी कुछ चीजें, अब एक बार डेफिनेशन समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत आपको। अब डेफिनेशन देख लेते हैं क्या कहता है सर डेफिनेशन। चार्जेबिलिटी की बात करते हैं सर। चार्जेबिलिटी की बात अगर करें तो क्या कहता है सेक्शन हमारा चार्जेबिलिटी के बारे में? <laughs> देखो आपको हर चैप्टर के अंदर चार्जेबिलिटी का एक सेक्शन जरूर होता है, जैसे इसमें सेक्शन 22 है। एग्जाम के अंदर पूछा नहीं जाता ये सेक्शन, लेकिन पता होना जरूरी है, इसी सेक्शन पे पूरा चैप्टर डिपेंड करेगा। कहता है कि the annual value of the property. Sir सबसे पहले एनुअल वैल्यू को मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूँ एनएवी। कहता है एनुअल वैल्यू सर किसके ऊपर आप लोगे, तो बोला गया एनुअल वैल्यू पे लेंगे। तो सर एनुअल वैल्यू कैसे पता चलेगा, इसके लिए सेक्शन 23 पढ़ना पड़ेगा।
एनुअल वैल्यू कैसे पता चलेगा आपको? सेक्शन 23 में annual value of property consisting of any building, कोई भी बिल्डिंग और कोई भी लैंड, कंसिस्टिंग मतलब जुड़ा हुआ, अपर टेंट देयर टू, कहने का मतलब है कोई भी बिल्डिंग या बिल्डिंग से जुड़ा हुआ लैंड अपर टेंट देयर टू। इस शब्द का मतलब क्या है अपर टेंट देयर टू? कई बार ऐसा होता है सर, ये आपका घर है, इसके साथ में आपका पूरा गार्डन है, और मान लो ये जो आपका घर है इसका रेंट आपने डिसाइड किया है पचास हजार महीने का, इसका रेंट डिसाइड किया है आपने पचास हजार रुपए महीने का सर। अब पचास हजार रुपए महीने का अगर आपने डिसाइड किया है तो पचास हजार रुपए इंक्लूडिंग दैट लैंड जो कि आपका गार्डन का एरिया है, है ना। तो अब आपका मैं अगर सिंपली बोलूं कि भैया इसका किराया बीस हजार बनता है या चालीस हजार बनता है, इसका किराया दस हजार बनता है। अगर मैं सिंपल एक जस्टिफाई करूं कि अगर ग्राउंड नहीं होता तो दस हजार, क्योंकि मैं रेंट पे लेने गया, मैंने बोला भैया किराया कितना है पचास हजार, मैं महँगा है, बोला भाई साहब पचास हजार आपको पार्क वार्क मिल रहा है, देखो पार्किंग है, पार्क है, इन सब फैसिलिटी के तो पैसे हैं, तो उसने पचास हजार चार्ज किए। तो अब सवाल आता है कि बोला गया घर से आएगा किराया, लॉ ने क्लियर कर दिया भैया घर का मतलब वो हिस्सा भी है जो आपके घर से अटैच्ड है, यानी अपर टेंट इसको बोला जाता है, तो उस हिस्से को भी मान लिया जाएगा और उसका भी आपका house property में ही टैक्सेबल किया जाएगा। तो सर सवाल यही कर रहा है यहां पे, कहता है कि कंसिस्टिंग बिल्डिंग और appertained thereto of which SSC. SSC का मतलब कौन क्या होता है सर? एसएससी का मतलब होता है जो हमारा टैक्स पेयर होता है, जिसको टैक्स देना है, आम नागरिक, उसे एसएससी बोलते हैं। अगर एसएससी ऑनर हुआ तभी वो देगा house property के अंडर टैक्स। चार्जेबिलिटी का मतलब किस पे टैक्स लगेगा? एक तो एन एनुअल वैल्यू पे लगेगा, नेट एनुअल वैल्यू पे लगेगा। किस पे लगेगा sir? The annual value of property, यानी नेट एनुअल वैल्यू पे टैक्स लगेगा। और साथ के साथ घर होना चाहिए, घर से जुड़ा हुआ कोई जमीन है उसके ऊपर भी हम टैक्स लगा देंगे, और आपको ऑनर होना जरूरी है। Sir subject to income tax under the head of income from house property, यानी सर ये कंडीशन कंप्लीट होना जरूरी है। ऑनर के बारे में ज्यादा जानने के लिए सेक्शन 27 पढ़ना पड़ेगा हमें, ठीक है ना। ऑनर के बारे में ज्यादा जानने के लिए सेक्शन 27 पढ़ना पड़ेगा।
After the claiming deduction section 24 कहता है टैक्स आप तभी देना, हम कुछ आपको बेनिफिट्स देंगे। जैसे house property का इनकम आपका एक लाख है, गवर्नमेंट कर, कहता है 24 ए में आपको 30 परसेंट का हम डिडक्शन दे रहे हैं, दैट इज थर्टी थाउजेंड, तो आपका बचा सर सत्तर हजार, तो सत्तर हजार पे टैक्स दीजिए। तो आफ्टर डिडक्शन 24, 24 के अंदर दो सेक्शन है, 24 ए और 24 बी। आगे कहता है प्रोवाइडिंग सच प्रॉपर्टी और any portion of such property not use by assessee for the purpose of any business. अगर आप बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो इस प्रॉपर्टी को तो वो income from house property के अंडर टैक्सेबल नहीं होगा। यानी आपने रेंटल, देखो आप नहीं कर सकते बिजनेस पर्पस के लिए, आपने किसी और को किराए पे दे दिया, वो बिजनेस पर्पस के लिए कर ले तो होगा house property रेंटल, ठीक है ना, आप नहीं कर सकते बस। For the purpose of any business and profession carried on by him, मतलब who, assessee, the profit which the chargeable under income tax. तो सर ये साधारण सी डेफिनेशन है, इस डेफिनेशन को अगर हमने पूरा अच्छे से पढ़ लिया, देखो तेईस भी आ गया इस डेफिनेशन के अंदर, सेक्शन तेईस पढ़ लिया, सेक्शन चौबीस पढ़ लिया, सेक्शन सत्ताईस पढ़ लिया, हमारा चैप्टर लगभग ओवर हो जाता है। कहने को बाईस से सत्ताईस है लेकिन दो ही सेक्शन मेन है। पहले यहां तक आपको क्लियर है। तो what is the tax charge, बच्चे पूछ रहे हैं कि सर क्या टैक्स चार्ज लगता है, रेट क्या है। देखो रेट वही स्लैब रेट लगता है बेसिक, इसमें कोई स्पेशल रेट नहीं है। चलिए सर अब हम सबसे पहले क्या कवर करें, सबसे पहले हम कवर करते हैं ऑनर। ऑनर कौन होता है, अभी मैंने थोड़ा डेफिनेशन दिया, ऑनर देख लेते हैं। तो ऑनर कहां पे गिवन है, पहले पढ़ेंगे हम deemed owner. Sir deemed owner क्या है और ऑनर कौन सा होगा। डीम्ड ऑनर सेक्शन 27 ये बताता है कि कौन हमारा डीम्ड ऑनर का पार्ट माना जाएगा। पॉइंट नंबर वन, पहले मैं केस समझाऊंगा फिर पढ़ लूंगा ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। पहले मैं पढ़ूंगा नहीं, पहले मैं समझा दूंगा फिर। देखिए एग्जाम्पल देखते जाइएगा, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसी से आपको ये थ्योरी याद रहेगा। मान लीजिए मिस्टर एक्स है और मिसेस एक्स है, मिस्टर एक्स और मिसेस एक्स दोनों हस्बैंड वाइफ, दोनों हस्बैंड वाइफ। हस्बैंड के नाम पे एक घर है, हस्बैंड के नाम पे घर है। हस्बैंड ने क्या करा, ये घर नाम कर दिया अपने वाइफ के, अपने वाइफ के नाम पे कर दिया। क्यों कर दिया? ताकि टैक्स इसके वाइफ के नाम पे शिफ्ट हो जाए और जिससे टैक्स बचाया जा सके। और यहां पे विदाउट कंसिडरेशन है, विदाउट कंसिडरेशन, सर विदाउट कंसिडरेशन का मतलब क्या है? विदाउट कंसिडरेशन का मतलब सर जहाँ पे उससे कोई पैसे नहीं लिए गए, विदाउट कंसिडरेशन कोई पैसा नहीं लिया गया। तो ऐसे सिचुएशन में हालाँकि ऑनर की बात करें तो ऑनर ये है इस घर की, है ना, ऑनर कौन है ये, लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट टैक्स किससे वसूलेगा, इसे मान लिया जाएगा डीम्ड ऑनर। पहला पॉइंट समझ में आया कि अगर कोई व्यक्ति अपनी वाइफ को, सिर्फ वाइफ के लिए है ये, अगर अपनी वाइफ को कोई घर ट्रांसफर कर देता है, ट्रांसफर करने के बाद ऐसे सिचुएशन में अगर वहाँ पे कंसिडरेशन का मतलब पैसे का लेन देन ना हो, अब पैसे का लेन देन ना हो तो इंसान तो चला के उसने बोला जी पाँच हजार दे दिए थे, नहीं, एडुकेट कंसिडरेशन होना चाहिए। यानी अगर पचास लाख मार्केट कीमत है तो इसकी वाइफ को इसको पचास लाख देने होंगे। सर कुछ बच्चे पूछते हैं, हो सकता है सर मिस्टर एक्स इसको पचास लाख दे देगा और ये इसको पचास लाख दे देगी, दिखा देगी ट्रांजैक्शन पचास लाख का हो गया, तब क्या होगा? तो सर इसने घर इसको बेच दिया और इसने खरीदा मान लो एक लाख का है या मान लो दस लाख का खरीदा है और बेचा कितने का है सर पचास लाख का, बीच में चालीस लाख कमा लिया, that is a capital gain. चालीस लाख पे सीधा बीस परसेंट इसको टैक्स देना पड़ेगा जो कि आठ लाख रुपए होगा। तो गवर्नमेंट टैक्स से बचने नहीं देना चाहता, बोला गया कि भैया पैसा पूरा होना चाहिए यहाँ पे लेन देन के तुलना में, ठीक है ना। तो अगर वाइफ ने ही अपने, अगर बोल मान लो कि मिस्टर एक्स ने ही इसको क्या करा, सिंपल सा है पॉइंट के पेमेंट दे दिया और एक सेकेंड जी ठीक है, थोड़ा सा अब ध्यान दीजिए मैं क्या बता रहा था आपको कि एक्स ने अपनी वीबी, वाइफ के नाम पे क्या करा, घर को ट्रांसफर कर दिया और उसमें कंसिडरेशन नहीं लिया तो घर किसका माना जाएगा, उसके हस्बैंड का ही माना जाएगा। अगर कंसिडरेशन ले लिया तो घर माना जाएगा किसका, इसकी वाइफ का ही माना जाएगा। लेकिन उस केस के अंदर कैपिटल गेन अराइज हो जाएगा जो कि हमारा इस चैप्टर से रिलेटेड नहीं है, मैंने बता दिया ऐसा होगा। अब बात करते हैं मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स है और मिसेस एक्स है।
और ये दोनों जो है हस्बैंड वाइफ है, ऑब्वियस सी बात है, और मैंने मिसेस एक्स बोल तो दिया, ये दोनों हस्बैंड वाइफ है, लेकिन इन दोनों के बीच में नहीं बन रही, बहुत दिनों से लड़ाई झगड़ा चल रहा है, तो इसका एक ही रिजल्ट होगा। क्या होना चाहिए जब लड़ाई झगड़ा चल रहा है, बहुत दिनों से इन दोनों के बीच में बन ही नहीं रहा, डाइवोर्स होगा। अब डाइवोर्स के केस में अब इंडियन लॉ क्या कहता है सर, जब कभी भी डाइवोर्स होगा तो एक्स को भी अपनी प्रॉपर्टी में से कुछ हिस्सा इसको देना पड़ सकता है ना, तो दे दिया। तो इसने क्या करा, एक घर इसको दे दिया, कोई कंसिडरेशन नहीं लिया। अब इसके पास जो घर है उस घर से रेंट आ रहा है मान लो के पांच लाख रुपए, तो बताओ अब इस केस में रेंटल इनकम किसकी मानी जाएगी, मिसेस एक्स की या मिस्टर एक्स की? ऐसे सिचुएशन में मिसेस एक्स की रेंटल इनकम मानी जाएगी। यानी जहां डाइवोर्स लीव अपार्ट, डाइवोर्स का केस है, वहां कंसिडरेशन नहीं, भैया घर दे दिया उसी का हो गया, वही रेंटल इनकम। और जहां डाइवोर्स नहीं है वहां पे भैया तुझे ही डीम्ड ऑनर बना के तुझसे ही टैक्स, क्योंकि इस प्रॉपर्टी के ऊपर पूरा अधिकार किसका हो गया, मिसेस एक्स का। लेकिन इस वाले प्रॉपर्टी पे मिसेस एक्स का अधिकार है ही नहीं, मिस्टर एक्स ने सिर्फ और सिर्फ टैक्स बचाने के लिए किया है। थर्ड एग्जांपल देखिए, मान लेते हैं मिस्टर एक्स और मिसेस तो नहीं कह सकते, मिस एक्स भी नहीं बोल सकते, मिस वाई बोल देते हैं। अभी शादी हुई नहीं है, तैयारी चल रही है, ठीक है ना, अभी शादी हुई नहीं और तैयारी चल रही है यहां पे। और यहां पे मिस्टर एक्स ने क्या करा, एक फ्लैट, अभी बस मान लो एंगेजमेंट बोल लो, मंगे मंगनी बोल लो, जो मर्जी बोल लो, मंगेतर बोल लो, जो मर्जी, अभी शादी नहीं हुई है। इसने क्या करा, खुशी खुशी में आके एक अपना फ्लैट इसके नाम पे कर दिया, ठीक है, एक फ्लैट इसके नाम पे कर दिया विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन। अब इस फ्लैट से शादी हो जाएगी एक महीने दो महीने, जो भी डेट रखा गया होगा। अब इसने क्या करा सर, इससे इनकम, रेंटल इनकम पांच लाख रुपए। अब बताओ ये इनकम मिस वाई की मानी जाएगी या मिस्टर एक्स की? ये यहां पे देखो रिस्क है, लॉ कहता है जहां पे रिस्क हो तो वो इनकम उसकी, यानी कोई भरोसा नहीं है, मिस वाई फ्लैट लेते ही बदल गई तो अब नहीं करना भाई शादी।
तो यहाँ पे रिस्क है, यहाँ पे नहीं बदला जा सकता, यहाँ पे तो बदल ही गए हैं और यहाँ पे बदलने की संभावना है, तो रिस्क ज्यादा है। तो ऐसे सिचुएशन में लॉ कहता है कि भैया यहाँ तुम्हारा रिस्क है, तुमसे टैक्स क्या लेंगे हम, उससे ही टैक्स, टैक्स जो है इसके ऊपर ले लेंगे। तो यहाँ पे है कि घर स्पाउस अपनी पत्नी को या पत्नी अपने हस्बैंड को दे देता है, तो उसमें क्या-क्या कंडीशन हो सकते हैं, तीन। तो यहाँ डीम्ड ऑनर एक बार पढ़ लेते हैं फटाफट से क्या कहता है। कहता है transfer of spouse, transfer to spouse, section 27 कहता है if an individual transfer any house property to his और her spouse otherwise than for the adequate consideration, मतलब कंसिडरेशन के अगर अलावा किया गया, the transfer that case deemed to be owner, आपको मान लिया जाएगा deemed owner of the property so transferred. अब देखिए यहाँ पे दो बातें हैं, जो ट्रांसफर करता है ना इसको हम बोलते हैं ट्रांसफरर, और जो ट्रांसफर रिसीव करता है ना इसे बोलते हैं ट्रांसफरी। इस शब्द का इस्तेमाल करूँगा मैं कई बार, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। This would however not cover, ये सेक्शन हमारा काम करना बंद कर देगा in case where properties transfer to spouse in connection with agreement leave apart. यहाँ पे थोड़ा डाइवोर्स को थोड़ा मॉडर्न वर्ड दे दिया गया, एग्रीमेंट लीव अपार्ट। अगर डाइवोर्स का केस हुआ तो भैया ये सेक्शन नहीं, दोनों अलग-अलग ही टैक्स देंगे। क्लियर है यहाँ तक? तो पहला पॉइंट हुआ कवर हमारा डीम्ड ऑनर का। सर और क्या केस हो सकता है हमारा डीम्ड ऑनर के केस में? मान लेते हैं मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स है, अब वाइफ को ट्रांसफर करना नहीं है, लॉ ने इसे थोड़ा सा बंद कर दिया कि भाई नहीं कर सकते हो। मिस्टर एक्स के पास एक घर है और मिस्टर एक्स ने इस घर को क्या करा, अपने सन के नाम पे ट्रांसफर कर दिया। सन, वो भी माइनर, वो भी माइनर सन, जिसको कुछ भी चीज नहीं आता। माइनर कौन होता है सर? माइनर जो 18 से नीचे है उसको हम बोलते हैं माइनर सन। माइनर सन के नाम पे ट्रांसफर कर दिया। तो माइनर सन आप जानते हो 18 साल से कम है तो पूरा कंट्रोल इसके पापा का ही होगा। अब माइनर सन हो सकता है या माइनर चाइल्ड मैं बोल दूँ, मैं सन गलत वर्ड यूज कर रहा हूँ, यहाँ चाइल्ड बोल देता हूँ, माइनर चाइल्ड। सर चाइल्ड की बात करें तो दो चाइल्ड हो जाते हैं, कौन कौन हो जाता है? या तो हो सकता है सन या फिर डॉटर, दोनों बातें कंडीशन है। तो माइनर आपने करा सन के नाम पे कर दिया ट्रांसफर इसने, और ये घर इसके नाम पे ट्रांसफर कर दिया। income tax अथॉरिटी आता है, बोलता है मिस्टर एक्स घर के ऊपर आप टैक्स दो। मिस्टर एक्स बोलता है मैं तो ऑनर हूँ ही नहीं, मेरा बच्चा ऑनर है, आप उससे टैक्स ले लो। और हाउस का इनकम जो है मान लेते हैं 2 लाख रुपए, तो इसका बच्चा भी वैसे टैक्स नहीं दे पाएगा ऐसे सिचुएशन में। तो ऐसे सिचुएशन में 27 आया, 27 ने बोला भैया आप डीम्ड ऑनर माने जाओगे, आपको ही इसके ऊपर टैक्स देना होगा। सेम अगर इसने क्या करा, ये घर ट्रांसफर करा होता डॉटर के नाम पे, तब भी डीम्ड ऑनर यही होता और इसको टैक्स देना होता। लेकिन डॉटर के केस में कंडीशन लग जाता है सर। वैसे कहा जाता है, देखो लॉ के अंदर पता है क्या कहा जाता है, लीगल इलीगल। income tax वाले बोलते हैं भैया टैक्स दो, तुम कुछ भी काम करो सब लीगल है, सिर्फ टैक्स दे दो तुम, ठीक है। अब डॉटर या तो हो सकती है माइनर मैरिड डॉटर हो सकती है या अनमैरिड। वैसे तो कहते हैं कि भैया जो माइनर चाइल्ड है उसका मैरिड हो ही नहीं सकता, लेकिन लॉ में लिखा हुआ है यहां पे या हो सकती है अनमैरिड या हो सकती है मैरिड। तो अगर अनमैरिड होगा तो टैक्सेबल पता है किसके हैंड में जाएगा सर, टैक्सेबल जाएगा मिस्टर। जैसे ही मैरिड होगा तो इस घर के ऊपर अधिकार इसका नहीं रहेगा, उसके ससुराल वालों का हो जाएगा। ससुराल वाले होगा कौन सा होगा? हाँ ससुराल ही होगा, ठीक है, उसका अधिकार आ जाएगा। ऐसे सिचुएशन में इसके ऊपर टैक्स किसे देना पड़ेगा, इस केस में मिसेस या मिस, मिसेस हो जाएगी ये तो जो भी है, इसकी डॉटर को टैक्स देना पड़ेगा या उसके घर के तरफ जो भी है उसको टैक्स देना होगा। तो चाइल्ड को देने के नाम पे देखो क्या बोला गया, माइनर। मेजर को दोगे तो भैया आपके हाथ से निकल गया, मेजर तो बेच बूझ के निकल लेगा, आप कुछ नहीं कर पाओगे। ज्यादातर यही होता है भैया, अपने नाम पे दिया, फादर ने क्या करा बेटे को दिया, भैया बड़ा हो गया, पता चला बेटे ने सारा प्रॉपर्टी बेच दिया, जुए में हार गया, इधर हो गया उधर हो गया, सब कुछ कर लेता है वो। लेकिन माइनर को तो डरा के रखा जा सकता है, तो प्रोविजन में क्या है माइनर। अगर मेजर को दे दिया तो भैया वही टैक्स भरेगा, इसमें इंक्लूड नहीं होगा। टैक्स किसको देना चाहिए, डॉटर को। कौन से केस में, मैरिड में तो मैंने बोला डॉटर ही देगी। हाँ तो अब मैं इसका पैन कार्ड नहीं बना, इसका पति का तो बना होगा पैन कार्ड, वो भरेगा इसके बिहाफ पे, ठीक है ना। हाँ तो उसका डॉक्यूमेंट नहीं बना होगा ना, देना इसी को चाहिए, ट्रू। लेकिन कई बार क्या होता है, जब कभी कोई माइनर चाइल्ड की इनकम होता है तो उसमें वो टैक्स नहीं दे सकता, तो उसके बिहाफ पे उसके गार्जियन को देना पड़ता है। रूल ये कहता है। आप देखते हो इतने सारे ऐड है, आप बच्चा इतना छो-, छोटा, आपने डायपर वाइपर का ऐड देखा होगा, उसको पचासों लाखों रुपए कमा लेता है वो डायपर के ऐड में आके। अब वो टैक्स भरने जाएगा, उसे तो पता भी नहीं है। तो उस सिचुएशन में उसके गार्जियन जो है वो टैक्स देंगे, ठीक है ना। चलिए सर पढ़ लेते हैं क्या कहता है इस प्रोविजन के रिगार्डिंग। मैंने लिख भी दिया और ये आपकी किताब में लिखा हुआ भी है। अगेन इसके ऊपर अलग से सेपरेटली क्वेश्चन आ जाता है कि सेक्शन 22 डिफाइन करें। कहता है आपका transfer to minor child, minor child बोला गया है। If individual transfer any house property to his her minor child, otherwise the adequate consideration, अगर एडुकेट कंसिडरेशन नहीं लिया तो the transfer of in case deem to be owner the house property transferred, जिसने ट्रांसफर्ड किया है उसके नाम पे माना जाएगा। This would however not cover if the property transfer the minor married डॉटर। अगर सन हुआ माइनर और वो उसका शादी हो चुका है तो वो तो कवर्ड होगा भैया, क्योंकि उसका गार्जियन उसका फादर ही बनने वाला है दोबारा, समझ रहे हो ना। तो माइनर मैरिड डॉटर को स्पेशली कवर्ड किया गया कि इसको हम नहीं मानेंगे। यहाँ तक बात समझ में आई आपको? पहला केस क्या था सर, घर अगर आपने दे दिया किसको, अपनी वाइफ को, तो किसके हाथ में टैक्सेबल होगा। दूसरा केस था अगर आपने घर दे दिया अपने बच्चे को तो किसमें टैक्सेबल होगा। अगले केस पे देखते हैं, मिस्टर एक्स, ध्यान से देखिएगा, मिस्टर एक्स है, इसके चार बच्चे ए बी सी और डी, चार बच्चे हैं, और मिस्टर एक्स के पास पाँच घर है। समस्या, समस्या है यहाँ पे, इसके पास पाँच घर है। मिस्टर एक्स की जो एज है 96 ईयर, यानी सुपर सीनियर सिटीजन। तो सर इसकी एज है 96 ईयर, सुपर सीनियर सिटीजन, और मिस्टर एक्स को ऐसा लग रहा है कि यार मेरे घर है, अगर मैं चला गया, पाँच घर है तो ये चारों आपस में लड़ लड़ के कहीं चार की जगह तीन ना हो जाए, तो इससे बेहतर है कि हम अभी से ही क्या करें, विल बना दें। विल मतलब वसीयत अभी से ही तैयार कर दें। तो जब वसीयत तैयार करने गया था तो इन सबके मन में चल रहा होगा मुझे दो मिलेंगे तो मुझे दो मिलेंगे तो मुझे दो मिलेंगे, होता है ऐसा। अब इसके मन में जो चल रहा था वो इसने कहा कि भैया ए, ए अपने बड़े बेटे को बुलाया, ए बोला तुझे मिल गया नंबर वन हाउस, बी तुझे मिल गया नंबर टू हाउस, सी तुझे मिल गया नंबर थ्री हाउस, डी सोच रहा अब तो दोनों मेरे, इसको बोला तुझे मिला नंबर चार। चारों ने मिलकर पूछा कि पिताजी पांचवा घर क्या है? बोला कि भैया इतने सारे मैंने काम किए, सुख शांति के लिए इसे टेंपल बना दो।
यानी इसे मंदिर में कन्वर्ट कर दिया जाए, ये मैं चैरिटी में दे देता हूँ। अब ये हो गया मंदिर। सर पहले घर से जो रेंटल इनकम अब आएगा वो ए भरेगा, दूसरे घर से जो रेंटल इनकम आएगा वो, और तीसरे घर से और चौथे घर से डी, ये अलग अलग हो गया। भैया दिक्कत ये आ गया कि ये पांचवा घर तो किसी के नाम पे भी नहीं है, अब ये इसके नाम पे भी नहीं रहा और इनमें से किसी के नाम पे भी नहीं है, तो ये घर बंटवारा भी नहीं हो सकता। तो ऐसा पार्ट जिसे बंटवारा नहीं किया जा सकता उसको बोलते हैं इंपेरिटेबल स्टेट या इंपेरिटेबल एसेट्स, जिसका बंटवारा नहीं हो सकता। तो सर इस घर का केयर टेकर होगा कोई ना कोई, बोलेगा भैया जो ज्यादा इसमें से मंदिर बना दिया है, जिसका ज्यादा पूजा पाठ के अंदर श्रद्धा होगा उसको इसका केयर टेकर बना दिया जाएगा। नॉर्मली इसने क्या करा, अपने बड़े बेटे को बोला भैया इस मंदिर का सारा देख रेख किसे करना है, तुझे करना है। अब इस मंदिर से ना ये जो घर है एक तरीके से घर है, छत भी है, सारी चीजें कंडीशन फुलफिल कर रहा है, यहाँ से रेंट आ सकता है। सर मंदिर में कौन रेंट देगा? कई बार आपने देखा है मंदिर यूज करते हैं, चाहे कुछ छोटे से फंक्शन के लिए हो, कोई पार्टी के लिए, तो वहाँ से रेंटल इनकम आ जाता है। आपने देखा होगा मंदिर के साथ में कई बार बैंकेट हॉल बना दिया जाता है जिसके अंदर मैरिज वगैरह होता है, नॉर्मल है। तो अब इस रेंटल इनकम पे कौन टैक्स देगा? अब बोलेगा बी मैं क्यों दूँ, मैं तो मालिक नहीं हूँ। ए बोलेगा मैं भी क्यों दूँ, मैं भी मालिक नहीं हूँ, और लॉ के हिसाब से ये सभी मालिक नहीं है। तो income tax डिपार्टमेंट देखेगा भैया इसका देखरेख कौन कर रहा है। पाया गया कि income tax में देखरेख कौन कर रहा है, ए, केयर टेकर कौन है, ए। तो इसके इनकम पे टैक्स किसको देना पड़ेगा, ए को देना पड़ेगा इसको। हाँ जी, नहीं गवर्नमेंट का थोड़ी टेंपल है वो, वो अपने पास रखेगा टेंपल से सारा, ये देख रेख मंदिर के अंदर खर्चा होगा, सारा चीजें उसे करना है, गवर्नमेंट के पास कुछ भी नहीं जाता। टेंपल जो भी होता है वो, और क्या, जो जितने भी मंदिर के अंदर जितने भी दान वगैरह होते हैं उस सभी का इनकम पे कैलकुलेट होके टैक्स जाता है उसके ऊपर, सबके ऊपर। तो यहाँ पे जो भी है उसके ऊपर टैक्स देना होगा। अभी देखा होगा हाल फिलहाल में बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन चल रहा है कि भैया यहाँ से इतनी सारी फंडिंग आ रही है, इसके ऊपर टैक्स दो, इसका हिसाब दो, यहाँ से कहाँ कहाँ से पैसे आ रहे हैं यहाँ पे, तो वो चीज है कि टैक्स देना होगा। तो कहानी मोराल क्या है कि आपको कहानी तीसरा केस समझ में आया कि अगर ऐसा कोई सिचुएशन हुआ तो किसको देना पड़ेगा, ऑनर नहीं है लेकिन उसको डीम्ड ऑनर मान के उसको टैक्स देना पड़ेगा। चलिए फटाफट से इसको देख लेते हैं और कवर कर लेते हैं। क्या कहता है होल्डर ऑफ इंपेरिटेबल स्टेट, कहता है होल्डर ऑफ इंपेरिटेबल स्टेट, जो बट नहीं पाया था, जो चौथा पांचवा मकान था ना उसकी बात कर रहा है। कहता है the holder of imperitable estate shall be deemed to be individual owner of all properties, या फिर आपका कंप्राइज करेगा in the estate the Imperatible estate as would itself suggested is property which not legally divisible. मतलब यहाँ पे सिर्फ बताया गया सर, इस डेफिनेशन के अंदर बताया गया इम्पेरेटिबल एस्टेट सर वही होता है जिसको डिवाइड नहीं किया जा सकता। यहाँ पे डीम्ड ऑनर उसको मान लिया जाएगा, जो सजेस्ट होगा, जो income tax को लगेगा अप्रोप्रिएट है उसको मान लिया जाएगा। मैंने सिंपल सा एग्जांपल में बता दिया, जो उसका केयर टेकर होगा वही क्या माना जाएगा उसका ऑनर। हम जो भी पढ़ रहे हैं ना 27 सेक्शन, 27 सेक्शन में बात बनाया गया है कि आप मालिक नहीं हो लेकिन ठहरो, हम आपको मालिक मान के आपसे टैक्स वसूल लेंगे। पहले पॉइंट क्या था, घर दे दिया वाइफ के नाम पे, टैक्सेबल किसके हो गया, हस्बैंड। दूसरा घर दे दिया बच्चे के नाम पे, टैक्सेबल किसमें हो गया, फादर। तीसरा घर दे दिया मंदिर के नाम पे, टैक्सेबल किसका हो गया, केयर टेकर के ऊपर। समझ में आ रही है बात आपको? चलिए सर अगले सेक्शन पे चलते हैं हम। एक होता है corporate society. Sir corporate society या फिर कुछ और भी होते हैं जो कि एक तरीके से मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, समझना। अपार्टमेंट वगैरह जो बनते हैं ना या सोसाइटी होता है, ये बनता कैसे है इसका देखो थोड़ा सा, जो इसका मान लो इस तरीके से करते करते जो नंबर ऑफ पर्सन है ना इतने सारे हो जाते हैं कि इनके पास थोड़े से पैसे होते हैं। मान लेते हैं कि 50 व्यक्ति हो गए, ऐसे करते करते 50 व्यक्ति हो गए और हर किसी व्यक्ति के पास एक एक करोड़ रुपए है और उनके पास एक एक करोड़ के हिसाब से 50 करोड़ रुपए है और ये सारे आपस में एक ही जगह काम भी करते हैं और बहुत दिनों से जानते हैं। तो जब कभी कोई जान रहा होता है आपस में एक दूसरे को, तो वो चाहता है कि हम सब एक ही जगह रहें, ऐसा नहीं कि हम अलग-अलग रहें, हम क्या करें एक ही जगह रहें। तो एक आपका सोसाइटी के तरीके से बनाया जाता है जिसको हम बोलते हैं सोसाइटी। जैसे एक फेमस सीरियल है तारक मेहता का उल्टा चश्मा, उसके अंदर सोसाइटी का ही हमेशा डिस्कशन किया जाता है। उनका क्या होता है, एक पूरा हर कोई एक दूसरे को जानता है। तो सर ये सोसाइटी, तो ये क्या करता है, ये गवर्नमेंट के पास एप्लीकेशन देता है और गवर्नमेंट को बोलता है सर हमें जमीन प्रोवाइड किया जाए और फ्री में नहीं मांग रहे, हम जमीन का पैसा देंगे। क्योंकि एक साथ इनको अगर 50 बंदे हैं तो कम से कम मान लो इसको 5000 गज का जमीन चाहिए, तो 5000 गज का इतनी जल्दी मिलने वाला तो है नहीं। लेकिन गवर्नमेंट के पास जमीन पड़ा होता है, मान लो 5000, बोला हम आपसे पैसे नहीं मांग रहे, हम 50 लोग हैं और हम 50 लोगों के पास पैसा है, हम अपना जमीन दे दीजिए, जमीन का पैसा ले लीजिए, वहां पे बिल्डिंग बना लेंगे और हर किसी के नाम पे घर हम कर लेंगे।
तो गवर्नमेंट एक इसको खाली प्लॉट अलॉट कर दिया जाता है। अब इसको नहीं करेगा, 50 लोगों के लिए है तो ना तो इसके नाम पे अलॉट होगा, ए के नाम पे, ना बी के नाम पे, ना सी के नाम पे। बोला कि भैया आप एक बात बताओ कि जो ये आप काम कर रहे हो, जो घर बना रहे हो, उसका नाम कुछ सोचा है? इसने बोला हाँ, जैसे कि मैं मान लो सिद्धार्था अपार्टमेंट, जीवन ज्योति अपार्टमेंट, या फिर जनता अपार्टमेंट, या फिर कोई कॉलोनी नाम रख लिया उसने, income tax कॉलोनी जैसे कुछ नाम है। तो इसने बोला सर मैं इसका जनता अपार्टमेंट नाम रखना चाहता हूं। तो गवर्नमेंट ने जो पेपर करा ना, वो किसके नाम पे किया? जनता अपार्टमेंट के नाम पे उस जमीन का पेपर बना के दिया होगा, या फिर ए और बी के नाम पे तो होगा नहीं वो पेपर, तो जनता। अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने पैसे लगाए और यहाँ पे इतने बिल्डिंग बनाए जिसके अंदर के 50 मकान हो सके, 50 कमरे बन सके, two B H K, three B H K, whatever. अब हर किसी के अंदर एक एक फ्लोर हर किसी के हिस्से में आ जाएगा, और ये निकाला जाता है नॉर्मली लॉटरी के थ्रू। नहीं तो कोई बोलेगा भैया मैं तो नीचे का लूंगा, मैं तो ऊपर का लूंगा, तो जिसके हिस्से में जो आए सुख शांति से वो अपने घर में चला जाए। अब सर जब इसको घर मिलता है ना, तो घर का इसका प्रॉपर्टी का पेपर नहीं मिलता, घर मिलता है तो इसको एक यहाँ का मेंबरशिप मिल जाता है, मेंबरशिप एक टोकन मिल जाता है काइंड ऑफ। अब ऐसे सिचुएशन में मान लेते हैं मिस्टर ए को ये मिल गया टोकन नंबर 1 वाला घर, तो क्या मिस्टर ए इस घर का मालिक है क्या? जवाब नहीं, ऑनर तो है नहीं है। ऑनर तो कौन है इस सारी प्रॉपर्टी का? जनता सोसाइटी है पूरे प्रॉपर्टी का, तो ये तो ऑनर नहीं है। अब यहां से जो रेंट आएगा उस रेंट पे कौन टैक्स देगा? अगर गवर्नमेंट बोलता है कि भैया ए तू दे, तो ए तो मुकर जाएगा, बोलेगा मैं ऑनर ही नहीं हूं, तुम्हारी 3 कंडीशन है वही फुलफिल नहीं हो रही इसके अंदर लॉ के हिसाब से। तो गवर्नमेंट सेक्शन 22 के में बोलता है कि भैया ये भी हम पॉइंट डाल रहे हैं अब कि अगर ऐसा कोई कॉर्पोरेट सोसाइटी हुआ और उसके अंदर आप उसके ऑनर नहीं हो, उसके सिर्फ क्या हो, एक मेंबर हो, तो हम मान लेंगे आप डीम्ड ऑनर हो और उसके ऊपर भी आपको ही टैक्स देना पड़ेगा। तो यहां पे क्या कॉन्सेप्ट आ गया हमारा, डीम्ड ऑनर का। सर देखिए फटाफट से क्या कहता है कॉर्पोरेट सोसाइटी के बारे में। मेंबर ऑफ कॉर्पोरेट सोसाइटी आपको रफली याद रखना है। हाँ, एग्जाम में जब क्वेश्चन लिखें तो जैसे जैसे मैं एग्जाम्पल लिख रहा हूं आप लिखोगे तो अपने लैंग्वेज में एग्जाम्पल बना सकते हो। मिस्टर एक्स है 5 हाउसेस या इस तरीके से लिख के आ जाओगे तो बेटर है। बाकी किताब के अंदर आपके छोटे छोटे एग्जाम्पल मिल जाएंगे और 10 ईयर के अंदर भी मैंने कोशिश किया है कि एक एक एग्जाम्पल उसके अंदर डाल दूं मैं नोट्स के अंदर। चलिए सर, कहता है member of corporate society, cooperative society, section आपका 27 है। A member of cooperative society Company other associate person whom building part therefore allotted या लीज्ड है अंडर द house building, घर बनाया गया उसके अंदर उसको लीज कर लिया गया। Scheme of society company association shall be deemed to be member of the building a part allotted although the cooperative society company associated with the owner of the building. वो उसका ऑनर नहीं होता फिर भी उसे ऑनर मान लिया जाता। आप सपोज करो जितने भी डीडीए के फ्लैट मिलते हैं कोई उसका ऑनर नहीं होता, ऑनर गवर्नमेंट ही रहता, वो लीज पे दिया जाता है। कितने साल के लीज पे दिया जाता है? निन्यानवे साल के लीज पे होता है। तो निन्यानवे साल का मतलब तो समझ लेते हैं कि हमारा ही है, बाद में रिन्यू भी कर देता है। तो वो क्या होता है, सारा का सारा लीज पे होता है जितने भी डीडीए फ्लैट्स वगैरह होते हैं। तो ये था हमारा कॉर्पोरेट सोसाइटी। क्या क्या पढ़ लिया सर? पहला पॉइंट हमने देखा कि अगर आप अपनी house property की इनकम ट्रांसफर कर दो अपनी वाइफ में तो कौन देगा। दूसरा देखा बच्चे पे कौन देगा। तीसरा देखा घर जो कि थोड़ा झगड़े वाला इंपेरेटिबल बन गया। चौथा देखा आप घर के मालिक नहीं हो, क्या कॉर्पोरेट सोसाइटी, तब क्या होगा। एक और केस देखते हैं हम। चलिए सर, अब घर ना ऑनर का मतलब क्या है? ऑनर होता है एक मकान जो होता है, एक होता है फ्री होल्ड और एक होता है power of attorney. Power of attorney sir जब घर खरीदते हैं ना तो दो तरीके का घर होता है, जैसे बोलते हैं ना कच्ची कॉलोनी और पक्की कॉलोनी। तो कच्ची कॉलोनी में सरकार ने आपके नाम पे जमीन नहीं किया है, वो जब मर्जी चाहे आपकी जमीन को छीन सकता है। इसलिए आप अक्सर देखोगे कच्ची कॉलोनी का रेट क्या होगा, कम होगा। ठीक है। पक्की कॉलोनी कौन सा है, जो कि घर आपके नाम पे हो चुका है, सरकार आपसे वो घर नहीं छीन सकता। अगर सरकार ने वो घर छीना भी तो उसको मार्केट रेट आपको देना पड़ेगा। तो एक होता है जिसको पक्की कॉलोनी बोलते हैं ना, जिसका बोलते हैं पक्का कब्जा बोलते हैं, उसे बोलता जाता है फ्री होल्ड। समझ में क्या बोला जाता है इसमें? इस केस में जब मकान खरीदते हो तो यहाँ पे स्टैंप ड्यूटी देना पड़ता है सर, पांच परसेंट रेट है, चार परसेंट रेट है, मेल फीमेल का अलग अलग है, मुझे एग्जैक्ट रेट याद नहीं है, तो इस हिसाब से देना पड़ता है उसको। तो ये प्रॉपर्टी आपके नाम पे हो जाता है। तो इसकी बात। दूसरा होता है कि जो घर होता है ना, हम बेचते नहीं है। नॉर्मली अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट ना डीडीए के जितने भी फ्लैट हैं आपको रहने के लिए दिया गया, लेकिन आपको पता है वो बेच दिया जाता है। पता है आपको कि डीडीए के फ्लैट्स भी क्या होते हैं, बिक जाते हैं। जो सर आपको मिला था अलॉटमेंट में वो भी आप क्या करते हो नॉर्मली, तो आप उस जमीन को तो आपका है ही नहीं, तो जमीन तो बेच ही नहीं सकते।
आप क्या करते हो, अपने अधिकार दूसरे के नाम पे ट्रांसफर कर देते हो, जिसे बोलते हैं पावर ऑफ अटॉर्नी। अपने पावर सारे आपने ट्रांसफर कर दिए। तो जैसे ही सारा पावर, मैं अभी एक घर के अंदर रह रहा हूँ, एक पेपर में लिख दूँ कि इस घर पे मेरा कोई अधिकार नहीं है और सारा पावर मैं जब तक है मैं अपना सारा पावर किसके नाम पे कर रहा हूँ, दूसरे पर्सन के नाम पे। अगर ये लिख के चले जाओ तो ऑटोमेटिकली डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्टली ऑनर माना जाएगा जिसके नाम पे पावर ऑफ अटॉर्नी है। ऐसे सिचुएशन में कई बार आप सिचुएशन देखोगे तो ये आपने देखा भी होगा, सुना भी होगा, दिल्ली के अंदर मैक्सिमम घर बेचना खरीदना अलाउड नहीं होता और बहुत जगहों पे अलाउड नहीं करते, तो लोग बाग फिर भी घर खरीदते हैं और बेचते हैं बाय पावर ऑफ अटॉर्नी के थ्रू। मालिक आप नहीं हो वहाँ पे, रियल ऑनर नहीं हो, सिर्फ आपके पास क्या है, राइट्स है। ऑनर होना और राइट्स होना दोनों अलग अलग बातें हैं, ठीक है। तो सर पावर ऑफ अटॉर्नी में अगर आपके नाम पे पावर ऑफ अटॉर्नी किया गया है किसी घर का, तो अगर income tax डिपार्टमेंट आपके पास आता है, बोलता है भैया टैक्स लाओ, बोलोगे मेरे पास तो पावर ऑफ अटॉर्नी, हम क्यों दे टैक्स, हम तो मालिक नहीं है। तो सेक्शन 27 गवर्नमेंट आपको समझा देगा कि भैया डीम्ड ऑनर आपको मान लिया जाएगा और इसके अकॉर्डिंग आपको ही टैक्स देना होगा, किसका रियल ऑनर है उससे कोई लेना देना नहीं है। तो सर पावर ऑफ अटॉर्नी के छोटी से पॉइंट्स गिवन है, देखिए क्या कहता है। Person in possession to property, मतलब इस पोजीशन में के प्रॉपर्टी पे उसका कब्जा हो जाएगा। जैसे a person who allow to take retain possession of any building a part their performance, और उसके ऊपर परफॉर्मेंस कर सकता है ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, कोई कॉन्ट्रैक्ट उसने कर लिया है। The nature of section 53A of the transfer of property act, property act के अंदर ये प्रावधान गिवन है कि आप किसी को भी प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर सकते हो प्रॉपर्टी पावर ऑफ अटॉर्नी के through. To be deemed owner of the house property, this would cover case possession of the property handed over to the buyer, जिसको भी दे दिया। Sale consideration has been paid, promise to be paid, चाहे पेड करा हो चाहे प्रॉमिस टू बी पेड किया हो बायर ने। Sale deemed not to be executed, चाहे सेल आपका नहीं हो पाया है बायर के through. Although the certain order document power of attorney agreement shall be have been executed, power of attorney कर दिया है आपने उसके नाम पे, the buyer shall be deemed owner, जो बायर है उसे डीम्ड ऑनर मान लिया जाएगा और उसी के हिसाब से टैक्स लिया जाएगा। यहाँ तक बात समझ में आया आपको? पहला पॉइंट क्या था सर? घर वाइफ के नाम पे, टैक्स कौन देगा? हस्बैंड। दूसरा घर बच्चे के नाम पे, टैक्स कौन देगा? फादर देगा। तीसरा घर बट नहीं पाया, टैक्स कौन देगा? केयर टेकर। चौथा हमारा कॉर्पोरेट सोसाइटी, अगर आपके मेंबर हो तो टैक्स कौन देगा? जो उसका मेंबर है, ना कि आप ऑनर नहीं ढूँढने जाओगे। ये क्या है हमारा, अगर आपके नाम पे पावर ऑफ अटर्नी है तब भी आपको टैक्स देना पड़ेगा।
एक होता है लीज। लीज सुना है आपने वर्ड? लीज वर्ड सुना है आपने? सर क्या होता है लीज एग्रीमेंट? जैसे मैं बात करूं तो जितने भी डीडीए फ्लैट होते हैं ये सारे लीज पे होते हैं। जैसे मैंने बोला निन्यानवे साल का लीज, या रेंट एग्रीमेंट आपने सुना होगा, काइंड ऑफ दिस। इनका हर साल बहुत नॉमिनल अमाउंट सरकार लेती है, सरकार लीज पे दे देती है या कोई भी लीज पे दे सकता है। अभी भी मैं बताऊं तो दिल्ली के अंदर जो महंगा एरिया माना जाता है ना, जहां बिजनेस ज्यादा होता है, वो चांदनी चौक माना जाता है, जो बहुत पुराना है। चांदनी चौक या फिर सीपी माना जाता है, जो कि बहुत पुराना है। पुराने दिल्ली में जितने भी प्लेसेस हैं बिजनेस के पर्पस के लिए, होलसेल मार्केट के लिए वो हब है, बहुत पुराना है। तो जो बहुत पुराने टाइम पे कोई रहा होगा जिसने लीज पे दे दिया, तो आज भी वहां पे कुछ ऐसे मकान होंगे जिसका किराया दस पैसे या बीस पैसे रह रहा होगा महीने का। आज भी ऐसे कुछ मकान हो, बहुत बड़ी दुकान होगी और दस पैसे बीस पैसे उसका किराया रहा होगा, क्योंकि at the time of given उसने एग्रीमेंट कर लिया होगा। क्योंकि अगर उसने पचास साल पहले एग्रीमेंट किया या सौ साल पहले एग्रीमेंट किया तो उस टाइम पे तो दस पैसे बहुत बड़ी वैल्यू थी। उसने बोल दिया चल भाई तेरे को लीज दे देते हैं, पचास साल तक तू रह ले, हर महीने मुझे किराया दे दियो। तो आज भी उसका किराया मान के चलो साल का दस बारह रुपए सिर्फ दिया जाता है। तो जब कभी भी ऐसा सिचुएशन आ जाता है, जब कभी भी लीज आप बारह साल से, लॉ कहता है कि अगर आपने बारह साल से ज्यादा पे आपने कोई भी घर किराए पे लिया है तो उसका लीगल ऑनर आप ही माने जाओगे। आपके नाम पे डॉक्यूमेंट नहीं है, कोई बात नहीं है, आप ही ऑनर माने जाओगे और इसके ऊपर जो भी रेंटल इनकम होगा उस पे आपको ही टैक्स देना पड़ेगा, ना कि जो इसका ऑनर है उसको देना पड़ेगा। क्योंकि जब ज्यादातर हम निन्यानवे साल के लीज पे लेते हैं तो हम रेंट पे चढ़ा देते हैं उस चीज को और रेंटल इनकम हम अपने पास रख लेते हैं। तो यहाँ सब लेटिंग का कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा। income tax लॉ कहता है जिसके नाम पे ये लीज पे है उसी, अगर वो रेंट रिसीव कर रहा है तो कौन टैक्स देगा, जो कि यहाँ पे दो वर्ड होता है, एक होता है लेसी, एक होता है लेसर। जो लीज पे दे रहा है वो होता है लेसर और जो लीज पे ले रहा है उसे बोलते हैं लेसी। तो इस सिचुएशन के अंदर अगर 12 साल से ऊपर पे किसी को भी आप लीज पे प्रॉपर्टी दोगे तो जिसके, जिसने लीज पे प्रॉपर्टी लिया है यानी लेसी, वो ऑनर मान लिया जाएगा रेंटल इनकम के लिए। अगर वो फर्दर रेंट पे देता है तो उसको उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है सर, देखिए क्या कहता है, छोटा सा सेक्शन है, person having the right of property for the period not less than twelve year, बारह साल से कम का नहीं है, बारह साल से ज्यादा या बारह साल का है, तो उस सिचुएशन में कौन देगा आपका। जैसे मान लेते हैं, फॉर एग्जांपल भी ले लेता हूं मैं, मिस्टर एक्स, इसने अपना प्रॉपर्टी मिस्टर वाई को दे दिया, मिस्टर वाई को दे दिया और सर ये दे दिया उसने सत्तर साल के लीज पे।
सेवेंटी ईयर के लीज पे दे दिया। किसको दे दिया सर? एक्स ने दे दिया, वाई को सेवेंटी ईयर के लीज पे दे दिया। अब वाई इसका मालिक माना जाएगा। वाई ने फर्दर क्या करा, जेड को दे दिया ये। अब जो रेंटल इनकम आएगा वाई के पास, इसके ऊपर टैक्स house property के अंडर कौन भरेगा? वाई को भरना पड़ेगा, क्योंकि उसने लीज पे ले लिया। लीज का एक लमसम अमाउंट होता है, वो ले लेते हैं ज्यादातर। तो हमारे कितने पॉइंट है सर ये? पहला वाइफ के नाम पे, दूसरा बच्चे के नाम पे, तीसरा आपका इम्पेरेटिवल स्टेट, चौथा कॉर्पोरेट सोसाइटी, कोऑपरेटिव सोसाइटी, पांचवा क्या था हमारा पावर ऑफ अटर्नी, और छठा क्या है हमारा लीज। ये छह पॉइंट आते हैं हमारे सेक्शन 27 में, जो कि कई बार पूछ लिया जाता है कि explain deemed ownership as per section 27। तो आपको ये छह के छह पॉइंट विद एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो इस चैप्टर के अंदर 22 से 27 सेक्शन है, जिसमें से दो सेक्शन खत्म हो चुके हैं जो कि थियोरेटिकल सेक्शन थे। अब हम करेंगे पहले सेक्शन नंबर 23, जो कि अब प्रैक्टिकल इस सब्जेक्ट का जो भी प्रैक्टिकल पोर्शन है वो सारा स्टार्ट हो जाएगा। यहां तक किसी को दिक्कत है तो बताइए।
ये अब जो एग्रीमेंट होते हैं वो सत्तर साल सौ साल अभी भी होते हैं एग्रीमेंट।
करते हैं अभी भी। देखो जैसे कि आप जहां पे रह रहे हो, शकूरपुर 99 ईयर के लीज पे है, ये भी आपके नाम पे ये मकान नहीं है, जिसका भी है वो प्रॉपर्टी नहीं है, वो लीज पे ही है। वो 99 ईयर के बाद उसे रिन्यू करता है नहीं करता वो उनकी मर्जी है।
किसी से लीज पे लिया है तो वो ऐसा तो बोल नहीं सकता कि मतलब
खाली करो। हाँ, वो अमाउंट उसके हिसाब से होगा, अभी करंट के हिसाब से हम उसे खाली नहीं करवा सकते।
खाली नहीं कह रहा, जैसे किसी ने बोल दिया कि सौ साल तक
वो बहुत, हाँ, नॉर्म जो भी वो डिपेंड बायर और सेलर, लेसी और लेसर के ऊपर जो एग्रीमेंट, वही तो फायदा होता है ना, जो जितना भी रहे तो उसके हिसाब से जो अमाउंट डिसाइड हो जाता है उसके अकॉर्डिंग वो बायर सेलर पे। आप कई बार जाओगे ना, जो बड़े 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 जो होते हैं ना, वहां पे लिख, लिखा होता है, या तो लिखा होता है प्रॉपर्टी फॉर रेंट या लिखा होता है प्रॉपर्टी फॉर लीज लिखा हुआ होता है। ज्यादातर लोग लंबे समय के लिए नहीं बनाते, अब पहले बना लिया करते थे पच्चीस पच्चीस तीस तीस साल के लिए, अब बारह ग्यारह महीने के लिए बनाते हैं। ग्यारह महीने का, ग्यारह महीने का लीज होता है रेंटल। ग्यारह महीने के बाद फिर उसे रिन्यू करते जाते हैं ताकि उसका कब्जा उसके ऊपर ना आ जाए। सर अगर अगर केयर टेकर हाँ अगर एक का कहना है कि सर जो केयर टेकर वाला एग्जाम्पल लिया अगर वो लेना नहीं चाहता है, ए बोलता है भैया मैं जिम्मेदारी नहीं लूंगा, तो वो बी को देगा, सी को देगा, जो भी जिम्मेदारी ले, उनके बच्चे ना ले, कोई बाहर वाला ले ले, कोई ना कोई तो लेगा, वो टैक्स देगा उसके ऊपर, उसका केयर टेकर सिंपल। बताइए यहां तक थ्योरी में किसी को डाउट? अटर्नी क्या होता है? अटर्नी होता है राइट्स, अधिकार देना। किसी को कोई दिक्कत? आगे बढ़ा जाए।